नमस्कार मित्रों, आप सभी का स्वागत है shivay astrologer में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे नवम घर में राहु अगर तुला राशि में हो तो किस तरह के परिणाम देगा। सबसे महत्वपूर्ण क्या है कि राहु जो है वो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ग्रह है, क्योंकि उसकी कोई राशि नहीं है। वो जिस राशि में बैठ जाता है और जिस ग्रह की उसके ऊपर दृष्टि आ जाती है, क्योंकि वो एक छाया ग्रह है, तो उस तरह से वो कई सारे ग्रहों के परिणाम दे देता है। जैसे राहु यहाँ पे शुक्र की राशि में बैठ गया तो वो शुक्र के परिणाम भी देगा। राहु के ऊपर किसी और ग्रह की दृष्टि आ गई उसके परिणाम भी देगा। राहु जिसके साथ युति कर लेता है, जैसे यहाँ पे मंगल और शुक्र के साथ युति है तो मंगल के घरों के परिणाम भी देगा। तो राहु क्या करता है कि एक साथ पांच पांच छह छह घरों के परिणाम देता है। तो वो कई बार तो बाजी पलट देता है, कई बार बाजी जो है वो हमेशा के लिए हमारी तरफ जो है वो उलटी देता है। तो इसके परिणामों को हम कैसे समझेंगे? सबसे पहले नवम घर की बात करते हैं। देखिए, नवम घर जो है हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। सबसे पहले ये भाग्य स्थान है, भविष्य है। अब राहु जो है वो एक तरह से होल है, यानी कि एक गड्ढा है, और वो अगर हमारे भाग्य में पड़ जाए तो हम ये कह सकते हैं कि हमारे भाग्य में एक बहुत बड़ी चोट लग गई है। अब ये भाव जो है वो हमारे पिता का है, तो पिता से संबंधित अगर हमारी नहीं बनती है, पिता हमारे सपोर्ट नहीं करते, तो हमारा भाग्य वैसे ही खराब हो जाता है। अब इस भाव के अंदर जो है वो बहुत ही सारी अलग अलग चीजें भी आती है, जैसे उच्च शिक्षा इसमें आ जाती है, हमारी मॉरल वैल्यूज जैसे नैतिकता। कई बार कई लोग आते हैं कि भाई हमारे बच्चों के जो हैं वो हमारे से कम्युनिकेशन अच्छा नहीं है, वो हमारी रिस्पेक्ट नहीं करते। उसका कारण क्या है कि Ninth House जो है वो गड़बड़ है, यानी कि मॉरल वैल्यूज। तो अगर नवे घर के अंदर आपके राहु बैठा है और राहु जो है वो निर्बल है या पापी है, नीच का है या अशुभ ग्रहों के साथ है, तो जातक जो है वो झूठा बोलने वाला होगा। वो धर्म संबंधी चीजों में विश्वास नहीं करेगा, यानी कि वो धर्म को अधर्म समझेगा या फिर वो अंधविश्वास समझेगा। जातक जो है वो अधर्मी हो जाता है, धोखेबाज हो जाता है, पिता विरोधी होता है, पिता के लिए कष्टदायक होता है, पिता से लड़ाई झगड़ा करता है और हर बात पे झूठ बोलता है। ऐसा मनुष्य जो है वो विद्वानों को, ब्राह्मणों को हमेशा ही झूठा कहता है, उनका विरोध करता है। जैसे कई सारे लोग जो हैं वो ज्योतिष को अंधविश्वास कहते हैं, ज्योतिष को जो है बुरा भला कहते हैं। क्यों? क्योंकि उनके नवे घर में कोई ना कोई अशुभ ग्रह या फिर राहु या केतु जैसे अशुभ ग्रह होंगे, तो वो इस तरह का जो है वो विचार लाते हैं। साथ में यहाँ पे जातक के राहु होने से मुंहफट हो जाता है, बिना सोच विचार करे कुछ भी बोल देता है, उसकी उच्च शिक्षा में भयंकर जो है परेशानी आती है। और जातक जो है वो अल्प और दुर्बल वृद्धि वाला होता है, यानी कि जातक की जो है वो लेट विवाह होना, लेट संतान होना, और उसकी जो वृद्धि है वो दुर्बल और धीरे धीरे होती है। साथ में जातक जो है वो बड़े लोगों का सम्मान नहीं करता है, अपने से जो बड़े हैं उनको वो एक तरह से देखा जाए तो फॉर्मेलिटी समझता है या फिर उनका सम्मान करता ही नहीं है। और जातक जो है वो निम्न स्तर के लोगों से मेलजोल रखता है, उनसे शारीरिक संबंध बनाए रखता है। जातक को हर तरह के कार्यों में असफलताएं मिलती है, संतान में, पुत्र में, इन सब चीजों में जो है वो देरी होना या उनमें भी परेशानियां आती है। अगर यहाँ पे चंद्रमा के साथ हो, यहाँ पे शनि के साथ हो, तो जातक जो हैं वो अपने पिता से या फिर ग्रह क्लेश और मानसिक क्लेश का भोगी भी बनता है। जातक यहाँ पे निम्न स्तर की मानसिकता रखने वाला जातक बन जाता है। लेकिन ये जब होता है जब जातक के अशुभ परिणाम होते हैं, लेकिन यहाँ पे शुभ परिणाम भी हो सकते हैं। देखिए, अब हमेशा याद रखिए कि जब हम किसी भी ग्रह को देखते हैं तो वो ग्रह जो है वो डिपेंड होता है अपने राशि स्वामी, अपने नक्षत्र के ऊपर। क्योंकि हमेशा याद रखिए ये जो भाव है वो 30 डिग्री का है, इसमें अगर कोई ग्रह बैठा है वो किसी न किसी डिग्री को लेकर बैठा है और उस डिग्री का कोई ना कोई मालिक है जो कहीं पे बैठा है, वो शुभ भी हो सकता है अशुभ भी हो सकता है। अब यहाँ पे अगर हम देखते हैं तो जो तुला राशि है इसमें 3 नक्षत्र चलते हैं। सबसे पहला चित्रा नक्षत्र चलता है, उसके बाद स्वाति और उसके बाद विशाखा। चित्रा जो है वो मंगल का है, स्वाति राहु का नक्षत्र है और विशाखा जो है वो आपके गुरु महाराज का नक्षत्र है। तो यहाँ पे अगर राहु है तो वो इन 3 नक्षत्रों में होगा। तो अगर वो मंगल के नक्षत्रों में है, जैसे कि मैं उदाहरण सहित बताता हूं कि अगर राहु यहाँ पे बैठा हुआ मंगल के नक्षत्रों में है तो हम यहाँ पे कहेंगे कि मंगल जन्म कुंडली के लिए एक योग कारक, क्योंकि वो तीसरे घर का कारक है और 10वें घर का कारक है। हाँ, वो शनि से मित्रता नहीं है उसकी, लेकिन उसके पास 10वां घर कर्म का है और राहु नौवें घर में बैठा ही है, तो नवा और 10वां कर्म और भाग्य दोनों जुड़ जाते हैं। तीसरा घर कम्युनिकेशन का है वो भी जुड़ जाता है, और तीसरा नौवें से जुड़ता है तो हमारे जो है वो यात्राएं कराता है, विदेश में पढ़ाई कराता है, विदेश में जो हमें भेजता है। तो इस तरह से मंगल के नक्षत्र में आने से हमें बहुत अधिक लाभ होता है। एक शर्त है कि मंगल जन्म कुंडली में नीच का नहीं हो, अशुभ नहीं हो। जैसे कि मान लीजिए कि मंगल छठे घर में बैठा है, तो अब यहाँ पे क्या है, नीच का हो गया, तो आपको बहुत ही अशुभ परिणाम मिलने के योग आ जाएंगे। हाँ, अगर मंगल आठवें घर में है तब आपको और तनाव आ जाएंगे। मंगल सातवें घर में है तो यहाँ पे तो अपने मित्र राशि में, लेकिन विवाह से संबंधित आपको जो अड़चने आ जाएगी, second marriage extra marital affair में आप आ सकते हैं। तो आपको ये देखना है कि मंगल शुभ है या नहीं है। जैसे मंगल 12वें घर में आ गया, उच्च का हो गया, तो आपको पढ़ाई के लिए विदेश जाना, घर से बाहर पढ़ाई होना, विदेश में आपका रहना, ये सब चीजें करा देगा। यहाँ पे राहु आपको राजयोग दे देगा। तो ये डिपेंड करेगा उसके नक्षत्र के ऊपर। उसके बाद अगर वो अपने ही स्व नक्षत्र राहु अपने ही नक्षत्र में आ जाए और उसका यानी कि राहु जो है उसके ऊपर कोई शुभ ग्रह की दृष्टि पड़ जाए तो आप ये माने कि बहुत ही अच्छा हो जाएगा। और वो तुला राशि में है तो इसका मतलब क्या है, शुक्र एक योग कारक ग्रह है। अब डिपेंड करेगा शुक्र के ऊपर। शुक्र अगर आठवें घर में नीच का हो जाए तब तो ये राहु डूबेगा ही डूबेगा और आपको भयंकर डुबा देगा, क्योंकि आपका जो सारा का सारा जीवन है वो ये माने कि स्ट्रगल में निकल जाएगा। आप प्लान बनाओगे, प्लान कभी फलित ही नहीं होगा। आप पढ़ाई के लिए विदेश जाओगे या फिर अपने स्टेट से बाहर जाओगे, वहां भी फेल हो जाओगे। ये क्यों? क्योंकि वो शुक्र के नक्षत्र में और शुक्र आठवें घर में नीच का, तो आपकी हर तरह की चीज को जो है वो एक तरह से नजर लग जाएगी।
अगर शुक्र जो है वो जन्म कुंडली में कोई और अशुभ भाव में है, दूसरा अगर शुक्र छठे घर में है तो यहाँ पे आपको जो है वो मानसिक परेशानी देगा और आपको जो है वो नौकरी में अड़चने पैदा करेगा। यहाँ पे शुक्र पांचवें घर में बहुत अच्छा रिजल्ट देता है, शुक्र सातवें घर में बहुत अच्छा रिजल्ट देता है, दसवें घर में बहुत अच्छा रिजल्ट देगा। तो इस तरह से आपको शुक्र को देखना है, क्योंकि यहाँ पे राशि स्वामी उसका जो है वो मजबूती से आएगा, क्योंकि राहु अपने नक्षत्र में होगा तो तीव्र रिजल्ट देगा, तो अपने नक्षत्र यानी कि वो अपनी राशियों का परिणाम देगा। तो राहु जिस राशि में बैठ जाता है तो राहु यहाँ पे शुक्र की राशि में, तो शुक्र के परिणाम ही यहाँ पे देगा। तीसरा है वो गुरु का नक्षत्र यानी कि विशाखा। अब गुरु डिपेंड करेगा उच्च का होने पे या नीच का होने पे या शत्रु राशि होने पे। यहाँ पे गुरु जो है जन्म कुंडली के अंदर धन घर का मालिक है और आपका लाभ घर का मालिक है। अगर गुरु यहाँ पे चतुर्थ घर में बैठा है तो आपके लिए बहुत अच्छा है, यानी कि आपके फैमिली वाले आपको हमेशा ही लाभ देंगे। आप जो है अपने घर से बाहर भी पढ़ाई कर सकते हो और अपने घर के अलावा आप अपने व्यापार को कहीं और भी, जैसे कि आपका कई सारी राज्यों में आपका व्यापार चल रहा है, तो इस तरह की चीज़ों को भी आप जो है वो देख सकते हो। यहाँ पे गुरु अगर छठे घर में उच्च का हो जाए तो आपको यहाँ पे गवर्नमेंट नौकरी जैसे भी योग यहाँ पे बन जाते हैं। अगर बारहवें घर में नीच का हो तो आपको जो है वो भयंकर असफलताएं होगी, खर्चा इतना ज्यादा हो जाएगा कि आपको संभल ही नहीं पाएगा। और यहाँ पे याद रखिए कि ये पिता का भाव है, एक दो तीन और चार, तो पिता की प्रॉपर्टी है, वहां पे गुरु नीच का होता है और गुरु के नक्षत्र में राहु है तो पिता की प्रॉपर्टी को नजर लग जाएगी। वो पिता अपने आप ही आपके जवान होने से पहले अपनी प्रॉपर्टी नुकसान में दे देंगे, यानी वो डुबा देंगे और पिता को भयंकर नुकसान होने शुरू हो जाएंगे आपके जन्म होने के बाद। या फिर आप जब पढ़ाई करके नौकरी लगोगे तब भी पिता को इस तरह के नुकसान होने के योग बनते हैं, पिता की आयु से संबंधित या पिता के हर तरह से चीजों में नुकसान होने के, या फिर आपके भी प्रॉपर्टी से संबंधित नुकसान के योग बन जाएंगे। क्योंकि यहाँ पे गुरु बारहवें घर में यानी कि ये आपका सेटलमेंट है, खर्चों का भाव है, तो यहाँ पे नीच के होने से इस तरह की जो है वो तकलीफें बनती है। अब अगर ये जो तीनों नक्षत्र स्वामी हैं अच्छे होते हैं तो यहाँ पे राहु विदेश की नौकरी, विदेश में रहना, इंपोर्ट एक्सपोर्ट का कारोबार और आपका जो है वो हर तरह से जीवन में सुखमय चीजें ला देता है। बस विवाह के लिए थोड़ा सा अड़चने जरूर पैदा करता है डिले मैरिज के तौर पे, जैसे कि आदमी पहले ये सोचता है कि मैं सेटल हो जाऊं कैसे भी करके, तो वो सेटल होने के लिए थोड़ा सा डिले करता है, लेकिन वो बहुत अच्छा हो जाता है। तो अगर इसके नक्षत्र अच्छे हैं, राशि स्वामी अच्छा है, इस पे कोई शुभ ग्रह की दृष्टि है तो आपको बहुत अच्छे परिणाम है। जैसे यहाँ पे इस कुंडली में देखते हैं तो राहु यहाँ पे देखोगे तो 10 डिग्री का स्वाति नक्षत्र में, तो स्वाति राहु का ही नक्षत्र, इसका मतलब है शुक्र यहाँ पे साथ में बैठा है तो बहुत अच्छे परिणाम दे रहा है जातक को। लेकिन मंगल के साथ है और मंगल यहाँ पे देखेंगे तो अंगार का दोष में आ जाए, क्योंकि मंगल यहाँ पे 7 डिग्री का स्वाति में है और राहु यहाँ पे 10 डिग्री का स्वाति में। इसका तात्पर्य क्या हुआ कि ये दोनों के दोनों जो ग्रह हैं वो कहीं ना कहीं अंगारक दोष में आने से यहाँ पे जातक को बहुत अधिक गुस्सा आने का योग बनेगा। यहाँ पे जातक जो है वो क्या करेगा, अपने पिता से जो है वो उनकी बनी नहीं, या फिर पिता से संबंधित तकलीफें होंगी, या पिता को जो है वो प्रॉपर्टी का नुकसान हो जाए, इस तरह की दिक्कतें आएंगी। यहाँ पे राहु के ऊपर कोई शुभ ग्रह की दृष्टि होनी बहुत आवश्यक है। यहाँ पे चंद्रमा की दृष्टि है, लेकिन चंद्रमा जन्म कुंडली का षष्ठेश है, इसका मतलब है राहु यहाँ पे स्ट्रगल देगा। शुक्र अच्छा है, यानी कि यहाँ पे फिफ्टी फिफ्टी चांस बन गए, लेकिन कुल मिला के देखा जाए तो राहु यहाँ पे जो है मंगल के साथ होने से जातक गुस्सा ज्यादा करना, ज्यादातर नेगेटिव थॉट बा, बार बार मन में लाना, जातक के हमेशा ही मन में ऐसे विचार आएंगे ये काम मेरे से नहीं होगा, कॉन्फिडेंस डाउन होता रहेगा उसका। तो इन सब चीजों को दूर करने के लिए राहु के नवे घर के उपाय कर सकते हैं। शुक्र को मजबूत करें, शुक्र का रत्न ओपल पहनने से ये चीजें मजबूत होती है। मंगल के दान करें जिससे कि आपका राहु का ये अंगारक दोष कम हो जाए, जिससे आपको लाभ मिले। तो इस तरह की चीजें करने से आपको लाभ मिलेंगे। राहु के लिए आप चांदी के पत्रे को ऊपर राहु का यंत्र खुदवाएं, उसको प्राण प्रतिष्ठित करें राहु के संपूर्ण बीज मंत्र के द्वारा, तो आपको बहुत ही अत्यधिक लाभ रहेगा। तो इस तरह से आप जो हैं आप उपाय कर सकते हैं और अपनी जन्म कुंडली में फलादेश करें। जब आप अच्छा फलादेश करोगे तो आपको जो रिजल्ट है वो बहुत ही अच्छी तरह से आ जाएंगे। तो आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा जरूर बताएं, अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।